इलो गाइज आप सभी के एक बर फिर से स्वागाथा आपके अपने स्टूडियो सचेन वीडियो मीकीसिंग रैग sırमें जोगी लोकेशन पड़ता है मोंतिहारी जिला विहार अभी हार में आएगा तो मोतिहारी जिला पड़ता है और मोतिहारी जिला में हरसिदी एक जग़ा कानाम है चोटा सा स्थान है सहार मार्केट बजार कर सकते हैं वहाँ पर यह स्टूडियो दिखेगा गर्ला ईग स्कुल के सामने इस्टूडियो का नाम है सचीन वीडियो मिक्सिंग लाइब आपको किसी भी तरह का कैमरा वेगरा खरीदना है देखिए पीछे दिखरा है कैमरा वेगरा सब चीज है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मुवाइल नमबर दिख जाएगा या फिर वीडियो में आप देख सकीएगा मुवाइल नमबर है वहाँ से कॉल करके संपर पर सकत गया है कैमरा से रिलेटेट किसी भी तरह का एसो स्री चाहिए आपको या फिर सेकेंड एंड पुराना नया कैमरा चाहिए तो एक बार हम से संपर किजिएगा हमारे स्टुडियो का पता हुआ सचिन वीडियो मिक्सिंग लाइब मुतिहरी जिला भिहार हर सिद्धी और यहाँ पर 3D में वीडियो एडिट किया जाता है दिखिए यहाँ पर कैमरा के सभी समान एवलेबल है यहाँ पर जो भी आपको चाहिए बिल्कुल कम से कम रेट में मिल जाएगा यहाँ पर 560 कैमरा एवलेबल है जिनको भी चाहिए एक बार हम से संपर किजिएगा 3D में आपको फोटो प्रिंट कराना हो किसी भी तरह का फोटोग्राफी सुट कराना हो या फिर प्रिंट कराना हो जैसे यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर 3D में लाइटिंग में है तो एक बार हम से संपर किजिएगा एक केमरा है 4K केमरा है P500 है NX200 है UX90 है और ड्रोन काफी सार एवलेबल है वहाँ है कुछ ड्रोन का बॉक्स यहाँ पर पड़ा हुआ है और केमरा का बैग वेगरा चाहिए नया बैग तो मिल जाएगा कैमरा के सभी समान ISO सुरीज एवलेबल है चार्जर बैटरी जितना भी आता है ऐसी सुरीज में सभी सिज एवलेबल है एलबम यादी बनवाना है कॉरिज्मा एलबम तो आप कॉरिज्मा एलबम बनावा सकते हैं 3D में देख सकते हैं यहाँ पर जो यह आपको दिख रहा है 3D में एलबम है काफी बेस्ट है जो एक और एल्बम बनवाना है एल्बम के लिए वो इसस्टम पर अपना वीडियो एडिटिक काम करते हैं यहां पर देखिए गाई यह वाला अपना शीस्टम रखें है आई-9 सिस्टम है 12 जेनरेशन काफी बेस्ट है इसे पर हम एलबम प्लस वीडियो एडिट करते हैं और काफी ज एक आपना इस टूडियो है अपना इस तूडियो आप मेरे मित्र हैं दोस्त हैं इसलिए आ जाते हैं मुलाकाण कर ले बहुत अच्छा लगा आप मेरे मेरे इस्टूडियो में है कैमरा के किसी भी पार्ट का आओ सकता होगा तो एक बार हमसे संपर्ख किजिएगा आपको डिस्क्रिप्शन में नंबर है या फिर डायले स्क्रीन पर नंबर दिख रहा है एक बार संपर्ख जरूर किजिएगा